नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेले जाने वाला है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 12 अक्टूबर को खेले जाने वाला है, 7 बजे मुकाबला स्टार्ट होगा Rajiv Gandhi international cricket stadium Hyderabad की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हमारी जीएल टीम का कॉम्बिनेशन किस प्रकार से होना चाहिए, बांग्लादेश की टीम से दोस्तों कौन सा खिलाड़ी हमें ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, इंडिया की टीम से दोस्तों हम किस खिलाड़ी को कैप्टन वॉइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों दोनों टी ट्वेंटी मैचों के बारे में, पहला टी ट्वेंटी मुकाबला और दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला, दोनों मैचों में दोस्तों मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया था कि इस खिलाड़ी को दोस्तों आपको लेके चलना है, इस खिलाड़ी को ड्रॉप करके चलना है, ये खिलाड़ी आपकी टीम में कैप्टन हो सकता है, नीतीश रेड्डी को लेके चलें या फिर ड्रॉप करके चलें। आज के मैच में हार्दिक पांड्या किस प्रकार का परफॉर्मेंस करेगा, मयंक यादव को ट्राई करें या फिर दोस्तों इसको भी ड्रॉप करके चल सकते हैं, अभिषेक शर्मा हमारी टीम में कैप्टन हो सकता है या फिर दोस्तों हम ड्रॉप करके चलें। दोनों वीडियो में दोस्तों मैंने आपको एक एक खिलाड़ी के बारे में पूरी डिटेल में बताया था और जो हमारी ग्रैंड लीग टीम की जो रैंक थी काफी अच्छी देखने को मिली थी काफी यूजर की। मेरे पास टेलीग्राम चैनल पे दोस्तों स्क्रीनशॉट भी आए थे, वो मैंने शेयर भी किए थे। यहां पर मैं आपको जो तीसरी वीडियो होगी, जो हमारा तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है, इस मैच में भी दोस्तों हम पूरी डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे कि कौन सा खिलाड़ी दोस्तों आज के मैच में हमें लेके चलना है, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी होगा। तो पूरी अपडेट के लिए दोस्तों वीडियो को देखते चलना, क्योंकि आपकी जो ग्रैंड लीग की जो रैंक है काफी अच्छी आने वाली है अगर आपने पूरे प्रेडिक्शन को फॉलो किया तो। और दोस्तों आपको पता ही है मैं आपके लिए अब कंटिन्यू फ्री जैकपॉट गिववे लेकर आ चुका हूं, जिसमें आपके विनिंग के चांसेस दोस्तों 100% देखने को मिलते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को कंप्लीट देख लेना है, इससे आपकी जीएल प्लस एसएल टीम का जो कॉम्बिनेशन है काफी हद तक अच्छा बनने वाला है। उसके बाद दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, जिस भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलना। अगर दोस्तों आपका कमेंट टॉप में देखने को मिलता है तो आप गिववे विनर बन जाएंगे। और इसके साथ साथ दोस्तों फ्री जैकपॉट क्वेश्चन भी होने वाला है, बिल्कुल आसान सा सवाल है, अगर आपका करेक्ट आंसर बन जाता है तो भी दोस्तों आप गिववे विनर बन जाएंगे। आगे मैं पूछूंगा कि कौन सा खिलाड़ी किस प्रकार का परफॉर्मेंस करेगा, तो ये सभी जो जानकारी है, ये जो सभी अपडेट है गिववे से रिलेटेड, फाइनल फैंटेसी टीम से रिलेटेड, ये अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से सभी भाई टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पर आपको फाइनली ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन, स्मॉल लीग टीम के कॉम्बिनेशन, गिववे से रिलेटेड अपडेट वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सभी भाई फटाफट से जरूर ज्वाइन कर लेना।
और दोस्तों बहुत हो गया पांच मेगा कॉन्टेस्ट, वो भी सिर्फ एक रुपए में। इस वीडियो में मैं आपके लिए इससे भी बड़ा ऑफर लेके आया हूं, जिसमें दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो दस मेगा कॉन्टेस्ट, वो भी सिर्फ एक रुपए में। दोबारा सुन लो, दस टीमें बना सकते हो, वो भी सिर्फ दोस्तों एक रुपए में। जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखते चलना। और अगर दोस्तों ये आपका पहला कॉन्टेस्ट है तो आपको मिलेंगे दोस्तों पूरे एक करोड़ रुपए अगर आप जीत जाते हो तो। कंप्लीट देखते चलना, बताऊंगा कैसे आपको ज्वाइन करना है। तो बात करेंगे सबसे पहले पिच के बारे में कि Rajiv Gandhi international cricket stadium Hyderabad की जो पिच है वो कैसी है। पिच आपको दोस्तों बैटिंग पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर दो टी ट्वेंटी मुकाबले अभी तक खेले गए हैं। आईपीएल के काफी मुकाबले इस ग्राउंड पे हुए हैं, लेकिन दोस्तों इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैचों की बात करें तो दो ही मुकाबले यहां पर खेले गए थे और पहले बैटिंग करने वाली टीम ने कोई मुकाबला नहीं जीता। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने दोनों के दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले यहां पर विन किए हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर बहुत ही बढ़िया है, एक सौ छियानवे के करीब आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है। इंडिया की टीम ने सबसे ज्यादा स्कोर इस पिच पर बनाया था दो सौ नौ रन का, और सबसे कम स्कोर दोस्तों यहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम का है एक सौ छियासी रन पे सात विकेट। उसी के साथ बॉलर्स के बारे में बात करेंगे। लास्ट के जो पांच मुकाबले यहां पर खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेस बॉलर ने यहां पर चौंतीस विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है। प्लस में दोस्तों स्पिन बॉलर को यहां पर ओनली तेरह विकेट मिली है। ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन के बारे में बात करें तो पेस बॉलर दोस्तों इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, लेकिन स्पिनर भी दोस्तों इस ग्राउंड पे काफी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। आईपीएल के समय देखा था स्पिनर्स ने भी यहां पर काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। उसके बाद स्कोरिंग पैटर्न एक सौ पचास से नीचे अभी तक स्कोर नहीं है, एक सौ पचास एक सौ सत्तर के बीच में भी स्कोर देखने को नहीं मिला। एक सौ सत्तर एक सौ नब्बे के बीच में एक बार स्कोर देखने को मिला था जो कि ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बनाया था, और एक सौ नब्बे से ऊपर इस ग्राउंड पे एक बार स्कोर देखने को मिला था जो कि इंडिया की टीम ने बनाया था। बाकी दोस्तों अगर इंडिया की टीम यहां पर पहले बैटिंग करती है तो काफी अच्छा स्कोर देखने को मिलेगा। T, सेकंड T20 match में भी मैंने आपको पहले ही बता दिया था, अगर इंडिया की टीम यहां पर पहले बैटिंग करेगी तो काफी अच्छा स्कोर इस ग्राउंड पे बनने वाला है। बात करेंगे दोस्तों रिसेंट मैचों के बारे में, तो रिसेंट दो हज़ार चौबीस में यहां पर आईपीएल के मैचेज खेले गए थे और इन मैचों में दोस्तों स्कोर काफी अच्छा देखने को मिला था। अगर बात करें दोस्तों पंजाब और हैदराबाद के बीच में, जो कि दो हज़ार चौबीस में आईपीएल का मुकाबला खेला गया था, तीन विकेट यहां पर स्पिन बॉलर को मिली थी, सात विकेट दोस्तों यहां पर पेस बॉलर को। उसके बाद लखनऊ और सनराइज हैदराबाद के बीच में मुकाबला खेला गया, जीरो विकेट स्पिन बॉलर को, तीन विकेट दोस्तों पेस बॉलर को। उसके बाद सनराइज हैदराबाद वर्सेज राजस्थान रॉयल्स के बीच में मुकाबला खेला गया था, इस मैच में दस विकेट दोस्तों पेस बॉलर ने निकाली थी। उसके बाद आरसीबी और सनराइज हैदराबाद के बीच में मुकाबला खेला गया, छह विकेट दोस्तों यहां पर मिली थी स्पिन बॉलर को और नौ विकेट दोस्तों यहां पर मिली थी पेस बॉलर को। ध्यान में क्या रखना है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी के लिए, यहां पर दोस्तों सनराइज हैदराबाद की टीम से अभिषेक शर्मा आपको ओपन करते हुए नजर आया होगा।
इस ग्राउंड पे इस खिलाड़ी ने काफी हद तक परफॉर्मेंस किया है। वो खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम का यूनिक कप्तान बन सकता है, प्लस में बॉलिंग भी करवा सकता है, क्योंकि यहां पर स्पिनर्स ने दोस्तों विकेटें निकाली है। अगर यहां पर स्पिन को थोड़ी बहुत हेल्प मिलेगी तो अभिषेक शर्मा के लगभग आपको दो ओवर देखने को मिल जाएंगे। प्लस में दोस्तों वो खिलाड़ी आपको बैटिंग से भी परफॉर्मेंस करके देने वाला है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि हम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं पांच मेगा कॉन्टेस्ट, वो भी सिर्फ एक रुपए में। तो दोस्तों इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है, मैच से पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आज ही डाउनलोड करें My11Circle एप्लीकेशन और यहां पर बनाएं दोस्तों अपनी फाइनल ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। यहां पर दोस्तों आपकी एंट्री फीस एक रुपए में होगी। एक रुपए में आज आप पांच मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। अगर दोस्तों आप यहां पर हजार रुपए या फिर हजार से ऊपर डिपॉजिट करते हो अपने वॉलेट में तो दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो एक रुपए में दस टीमें। एक रुपए में दोस्तों दस मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप विन कर जाते हो तो दोस्तों आपको मिलेगा पूरा एक करोड़ का कैश प्राइज। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से सभी भाई My11Circle एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहां पर दोस्तों आपको grand league plus small league team के जो कॉम्बिनेशन है काफी हद तक बेस्ट देखने को मिलते हैं। और यहां पर दोस्तों आपको 20% एक्स्ट्रा रियल कैश भी देखने को मिलेगा फर्स्ट deposit पे, यानी कि आप हजार रुपए यहां पर अगर deposit करते हो और 10 मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हो तो आपको दोस्तों 20% आपको एक्स्ट्रा कैश भी देखने को मिलेगा, यानी कि आपके वॉलेट में बारह सौ रुपए रियल कैश देखने को मिलेंगे। और ये सभी ऑफर आपके तब एक्टिव होंगे अगर आपने डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से डाउनलोड किया है और मेरा रेफर कूपन यूज किया है तो। इसके साथ साथ दोस्तों पंद्रह सौ रुपए का आपको वेलकम बोनस भी देखने को मिल जाएगा। फटाफट से My11Circle एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बात करेंगे हेड टू हेड के बारे में, तो हेड टू हेड के लास्ट के जो दस मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें दोस्तों इंडिया की टीम ने नौ हेड टू हेड मुकाबले विन करके रखे हैं। बांग्लादेश की टीम ने ओनली एक ही हेड टू हेड मुकाबला विन किया है, दो जीरो से आगे है इंडिया की टीम और लगभग सीरीज भी विन कर चुकी है। फाइनल टी ट्वेंटी मुकाबला है, अगर बांग्लादेश की टीम विन भी कर जाती है तो भी दोस्तों यहां से सीरीज इंडिया की टीम विन कर जाएगी। लेकिन दोस्तों जो हमारी टीम है उसमें बांग्लादेश की तरफ से जरूर ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले यहां पर इंडिया की टीम विन करके आ रही है, बांग्लादेश की टीम दोनों टी ट्वेंटी मुकाबले बैक टू बैक हार के आ रही है। पांच में से ओनली जीरो मुकाबले अभी तक बांग्लादेश की टीम ने विन किए हैं, एक भी मुकाबला विन नहीं किया है। बाकी दोस्तों इंडिया की टीम रिसेंट के पांच में से पांच मुकाबले बैक टू बैक विन करके आ रही है। हेड टू हेड प्लस में रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग इंडिया की टीम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम आपको देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे दोस्तों playing 11 के बारे में। ओपनिंग बैट्समैन अभिषेक शर्मा जो कि सनराइज हैदराबाद की टीम से ओपन करते हुए नजर आता है, काफी अच्छा खिलाड़ी है, कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करके चलना है। संजू सैमसन, सूर्य कुमार यादव, नीतीश रेड्डी, लगभग दोस्तों ये खिलाड़ी भी आपको सनराइज हैदराबाद की टीम से ही खेलता हुआ नजर आता है। हार्दिक पांड्या, रियान पराग, उसके बाद रिंकू सिंह, सुंदर है, फिर यहां से वरुण चक्रवर्ती है और अर्शदीप सिंह है, मयंक यादव है। ये दोस्तों फाइनल playing 11 देखने को मिल जाएगी इंडिया की टीम की तरफ से। बात करेंगे दोस्तों इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में। बात करें अगर दोस्तों ओपनिंग बैट्समैन के बारे में, अभिषेक शर्मा रिसेंट में 15 रन प्लस में एक विकेट, उसके बाद 16 रन, यानी कि दोनों टी ट्वेंटी मैचों में दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप देखने को मिला था, लेकिन आज के मैच में इंपॉर्टेंट है, कैप्टनसी में जरूर लेके चलना है। पिच दोस्तों बैटिंग पिच है, चाहे इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे या फिर दोस्तों बॉलिंग करे, ये खिलाड़ी जरूर आपकी टीम में सीवीसी देखने को मिल सकता है और सीवीसी में पिक भी करके चलना है। हेड टू हेड में दो मुकाबले, 15 का एवरेज स्कोर प्लस में एक विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तीन विकेट है और 25 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसके बाद संजू सैमसन रिसेंट के मैच में दोस्तों 10 और उनतीस रन, विकेट कीपर ऑप्शन, दो मुकाबले हेड टू हेड में 19 का एवरेज स्कोर, वेन्यू पे पहला मैच 19 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है, विकेट कीपर ऑप्शन है, लेके चलना है। उसके बाद दोस्तों सूर्य कुमार यादव रिसेंट वाले मैच में 8 रन, उसके बाद उनतीस रन, दोनों मैचों में ये खिलाड़ी भी लगभग फ्लॉप ही देखने को मिला था, 8 रन 2 विकेट, फिर यहां से 26 रन, फिर यहां पर अट्ठावन रन का परफॉर्मेंस। हेड टू हेड में चार मुकाबले, तिहत्तर रन इसके पास है, 18 का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे दोस्तों 69 रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे ऑस्ट्रेलिया की टीम के सामने। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में दोस्तों 41 का एवरेज स्कोर है, प्लस में दो विकेट भी निकाल रखी है। ये खिलाड़ी भी दोस्तों काफी अच्छा चॉइस है कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी के लिए लेके चलना है। उसके बाद दोस्तों नीतीश रेड्डी रिसेंट के मैच में चौहत्तर रन प्लस में दो विकेट, उसके बाद दोस्तों नाबाद है 16 रन बना के। हेड टू हेड में दो मुकाबले, 90 रन इसके पास है, प्लस में दो विकेट भी निकाल रखी है। ग्राउंड पे पहला मैच, दो मुकाबले टी ट्वेंटी में दो विकेट निकाल चुका है, 90 रन इस खिलाड़ी ने बनाए हुए हैं। ये खिलाड़ी दोस्तों फिर से यूनिक कप्तान देखने को मिल सकता है क्योंकि ग्राउंड पे पेस बॉलर काफी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। प्लस में दोस्तों नंबर चार पे आपको इस खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। रिसेंट में भी चौहत्तर रन बना के आ रहा है और इस ग्राउंड पे काफी मुकाबले इस खिलाड़ी ने आईपीएल के खेले हुए हैं। उसके बाद दोस्तों हार्दिक पांड्या रिसेंट के मैच में 32 रन, उसके बाद उनतालीस रन नाबाद प्लस में एक विकेट, फिर 22 रन नाबाद दो विकेट, 9 रन प्लस में जीरो विकेट।
सात मुकाबले हेड टू हेड में तैंतालीस का एवरेज स्कोर प्लस में सात विकेट निकाल रखी है। ग्राउंड पे एक ही मुकाबला खेला था ऑस्ट्रेलिया की टीम के सामने, 25 रन बनाए, सत्तासी विकेट निकाल चुका है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, 27 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। हार्दिक पांड्या ड्रॉप भी हो सकते हैं, इसके जगह कोई नया खिलाड़ी भी आपको खेलते हुए नजर आ सकता है, क्योंकि सीरीज ऑलरेडी इंडिया की टीम विन कर चुकी है। जो कि बेंच प्लेयर हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अभी तक डेब्यू नहीं किया है, वो खिलाड़ी दोस्तों आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। उसके बाद रियान पराग रिसेंट में 15 रन प्लस में एक विकेट, उसके बाद दोस्तों बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं, 15 रन तीन विकेट, 26 रन जीरो विकेट, दो मुकाबले हेड टू हेड में एक विकेट इसके पास है, प्लस में 15 रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चार विकेट और 14 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से, बहत्तर रन अभी तक इस खिलाड़ी ने बनाए हुए हैं। उसके बाद दोस्तों यहां से रिंकू सिंह, जब भी मौका मिला है रिंकू सिंह को काफी अच्छी बैटिंग इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिली है। रिंकू सिंह थोड़ा सा आपको ऊपर भी बैटिंग करते हुए नजर आ सकता है, लगभग हार्दिक पांड्या से ऊपर भी दोस्तों इस खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर देखने को मिल सकता है। रिसेंट में भी काफी अच्छी बैटिंग करके आ रहा है, तिरपन रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे, उसके बाद बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं है और ये खिलाड़ी भी दोस्तों बॉलिंग करवा सकता है, ये चीज नोट करके चलना है। ग्रैंड लीग टीम में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी बन सकता है, जो कि पिछले मुकाबले में भी देखने को मिला था। तीन मुकाबले हेड टू हेड में तिरपन रन इसके पास है। टी ट्वेंटी में लगभग दोस्तों ये खिलाड़ी आपको नाबाद ही देखने को मिलेगा। अट्ठावन का एवरेज स्कोर प्लस में दोस्तों दो विकेट इस खिलाड़ी ने निकाली हुई है। उसके बाद सुंदर रिसेंट के मैच में दोस्तों एक विकेट, उसके बाद फिर से एक विकेट, तीस रन एक विकेट, पंद्रह रन तीन विकेट, पांच रन प्लस में एक विकेट। हेड टू हेड में नौ मुकाबले नौ विकेट इसके पास है। ग्राउंड पे एक ही विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छियालीस विकेट दोस्तों ये खिलाड़ी निकाल चुका है और तेरह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। सुंदर की बात करें तो ग्राउंड के अकॉर्डिंग बात करें तो दोस्तों एक विकेट ये खिलाड़ी निकालते हुए नजर आ जाएगा। उसके बाद वरुण चक्रवर्ती दोनों टी ट्वेंटी मैचों में जबरदस्त परफॉर्मेंस है, दो विकेट तीन विकेट, यूनिक वॉइस कैप्टन देखने को मिल सकता है। लगातार दोस्तों काफी अच्छा परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। पांच विकेट इसके पास है, हेड टू हेड में दो ही मुकाबले खेले हैं, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सात विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का भी परफॉर्मेंस है। उसके बाद अर्शदीप सिंह रिसेंट के दोनों मैचों में चार विकेटों के साथ परफॉर्मेंस, पांच मुकाबले हेड टू हेड में नौ विकेट इसके पास है, सतासी विकेट निकाल चुका है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छप्पन मैचों में और दोस्तों इस खिलाड़ी ने वेन्यू पे अभी तक कोई भी मुकाबला नहीं खेला है। उसके बाद मयंक यादव दोनों मैचों में एक एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में डेब्यू किया बांग्लादेश की टीम के सामने, दोनों मैचों में एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में दो मुकाबले दो विकेट इसके पास है। ये दोस्तों फाइनली आपको इंडिया के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से अर्शदीप सिंह के देखने को मिलेंगे। नीतीश रेड्डी बॉलिंग करवाएगा, हंड्रेड परसेंट कैप्टनसी में लेके चलना है। उसके बाद सुंदर है, वरुण चक्रवर्ती है, डेथ में दोस्तों अर्शदीप सिंह, नीतीश रेड्डी, उसके साथ मयंक यादव और वरुण चक्रवर्ती। ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएंगे। ऊपर के दोस्तों चार खिलाड़ी हैं जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाते हुए नजर आएंगे। इसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें तो बेंच प्लेयर में दोस्तों बॉलर्स अपडेट हो सकता है। यहां से हर्षित राणा, किसकी जगह? अर्शदीप सिंह की जगह। अभी तक इस खिलाड़ी ने डेब्यू नहीं किया है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, फर्स्ट क्लास के कुछ मैचेस खेले हैं, अट्ठाईस विकेट इसके पास है। बाकी दोस्तों तिलक वर्मा भी खेल सकता है। रवि बिश्नोई की बात करें तो इसने काफी ज्यादा मुकाबले खेल रखे हैं टी ट्वेंटी में, बत्तीस मैचों में अड़तालीस विकेट इसके पास है। बाकी दोस्तों यहां से मेरे को नहीं लगता कि हर्षित राणा के अलावा कोई खिलाड़ी आपको खेलते हुए नजर आ सकता है, क्योंकि ऑलराउंडर की बात करें तो ऑलराउंडर यहां से कोई देखने को नहीं मिलेगा। तिलक वर्मा खेल सकता है यहां से नंबर तीन या फिर नंबर चार पे बैटिंग ऑर्डर हार्दिक पांड्या की जगह। बाकी कोई भी खिलाड़ी अगर अपडेट होगा वो अपडेट आपको पता ही है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना। बात करेंगे प्लेयर बैटल के बारे में। टोटल दोस्तों पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। अभिषेक शर्मा को एक बार दोस्तों साकिब आउट कर चुका है, संजू सैमसन को तस्कीन अहमद और यहां से मेहंदी हसन मिराज एक एक बार आउट कर चुका है। सूर्य कुमार यादव को दो बार यहां से मुस्तफिजुर रहमान, एक बार यहां से साकिब आउट कर चुका है। नीतीश रेड्डी को एक बार दोस्तों मुस्तफिजुर रहमान, हार्दिक पांड्या को एक बार रिशाद होसन। ये टोटल पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। जब भी जीएल प्लस एसएल टीमों का कॉम्बिनेशन बनाओ उससे पहले प्लेयर बैटल का एक बार स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, क्योंकि ये चीज आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगी grand league plus small league team बनाने के लिए। उसके साथ बात करेंगे बांग्लादेश की तरफ से आज के मैच में हमें कौन सा खिलाड़ी दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा। हुसैन संतो को ट्राई करके चलें, सांतो को ट्राई करके चलना है, या फिर हरदोई को, महमदुल्ला को दोस्तों पहला T sorry last T twenty मुकाबला है, इसके बाद रिटायर हो जाएंगे, ओडीआई फॉर्मेट में खेलते हुए नजर आएंगे। क्या दोस्तों ये खिलाड़ी लास्ट मैच में कुछ परफॉर्मेंस करके जाएगा या फिर फिर से फ्लॉप होते हुए नजर आएगा? बात करेंगे इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले ओपनिंग बैट्समैन के बारे में बात कर लेते हैं। यहां पर परवेज होसैन जो कि रिसेंट के मैच में सोलह रन, उसके बाद आठ रन, फिर यहां से तीन रन, फिर यहां से सत्रह रन। हेड टू हेड में पंद्रह का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में नौ का एवरेज स्कोर है। लगातार दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप ही देखने को मिला है। उसके बाद लिटन दास रिसेंट के मैच में चौदह रन, विकेट कीपर ऑप्शन है, उसके बाद फिर से फ्लॉप, फिर चौवन रन नाबाद, फिर तेरह रन, सोलह रन, बाईस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, हेड टू हेड में अट्ठारह का एवरेज स्कोर है। ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है, ड्रीम टीम में देखने को मिल सकता है, पिक करके चल सकते हो, क्योंकि विकेट कीपर में दोस्तों रिसेंट के दोनों मैचों में ये खिलाड़ी फ्लॉप है, लेकिन परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद होसेन सांतो रिसेंट के मैच में ग्यारह, उसके बाद सत्ताईस, फिर फ्लॉप है, फिर चालीस, फिर यहां से इकतालीस रन का परफॉर्मेंस। हेड टू हेड में चार मुकाबले, निन्यानवे रन इसके पास है, चौबीस का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे पहला मैच, तेईस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। उसके बाद हरदोई रिसेंट के दोनों मैचों में फ्लॉप है, और तीन मुकाबले हेड टू हेड में छह का एवरेज स्कोर है। वेन्यू पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पच्चीस का एवरेज स्कोर है। अगर दोस्तों अर्शदीप सिंह खेलते हुए नजर नहीं आता है फाइनल playing 11 में, उसकी जगह कोई दूसरा खिलाड़ी यानी कि फिर हर्षित राणा ही आपको खेलते हुए नजर आएगा। अगर अर्शदीप सिंह फाइनल playing 11 से ड्रॉप होता है तो दोस्तों आप यहां से होशन सांतो को पिक करके चलना, हरदोई को भी आप ट्राई करके चल सकते हो, क्योंकि फिर ये खिलाड़ी आपको हंड्रेड परसेंट ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेंगे बैटिंग ऑर्डर में। और इन खिलाड़ियों का दोस्तों अभी रिसेंट में लो सिलेक्शन है, यहां से दोस्तों आप होशन सांतो को जरूर पिक करना अगर अर्शदीप सिंह ड्रॉप होता है तो। उसके बाद महमदुल्ला लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला है, इसके बाद दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट से संन्यास लेने वाले हैं, रिटायर होने वाले हैं और ये खिलाड़ी आपको ओनली ओडीआई फॉर्मेट में ही देखने को मिलेगा। लेकिन आज के मैच में ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि लास्ट टी ट्वेंटी मैच है, या तो कुछ बड़ा परफॉर्मेंस करके जाएगा या फिर दोस्तों बिल्कुल ये खिलाड़ी आपको फ्लॉप होते हुए नजर आएगा। मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों पचास रन आप इस खिलाड़ी के मान के चल सकते हो, पचास रन के साथ ही ये खिलाड़ी रिटायर लेने वाला है टी ट्वेंटी फॉर्मेट से। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, जीएल टीम में लेके चलना है क्योंकि ये खिलाड़ी आपको कंफर्म ड्रीम टीम में देखने को मिल जाएगा। बॉलिंग भी हंड्रेड परसेंट करवाने वाला है। रिसेंट में इकतालीस रन जीरो विकेट, फिर यहां से कंटिन्यू फ्लॉप है, फिर तेरह run zero wicket, head to head में इक्कीस का एवरेज स्कोर प्लस में दो विकेट है। ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चौबीस सौ छत्तीस रन इसके पास है, शायद दोस्तों पच्चीस सौ रन कंप्लीट भी कर ले, इसका कुछ भी नहीं पता, लेकिन इंपॉर्टेंट है, लेके चलना है और एक्सपीरियंस बैटिंग ऑर्डर है। तेईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। उसके बाद जाकर अली रिसेंट के दोनों मैचों में फ्लॉप ही है, ग्यारह का average score head to head में, ग्राउंड पे पहला मैच, तेईस का average score T twenty format में। अभी के लिए दोस्तों ड्रॉप ही करके चलेंगे। उसके बाद मेहंदी हसन मिराज रिसेंट में सोलह रन प्लस में जीरो विकेट, पैंतीस रन नाबाद प्लस में एक विकेट, चौवालीस रन दो विकेट, सत्ताईस रन प्लस में तीन विकेट। हेड टू हेड में पांच मुकाबले, छब्बीस का एवरेज स्कोर प्लस में एक विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चौदह विकेट इसके पास है, सोलह का एवरेज स्कोर बैटिंग से लेके चलना है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। उसके बाद रिशाद होसन रिसेंट के मैच में नौ रन प्लस में तीन विकेट, उसके बाद ग्यारह रन जीरो विकेट, चालीस रन जीरो विकेट, तीन मुकाबले हेड टू हेड में चौदह का एवरेज स्कोर बैटिंग से प्लस में पांच विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में बत्तीस विकेट इसके पास है, ग्यारह का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। ये खिलाड़ी भी लेके चलना है क्योंकि दोनों खिलाड़ी दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है, लो सिलेक्शन वाले खिलाड़ी देखने को मिलेंगे और दोनों को लेके चलना है क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके दे, करके देंगे। उसके बाद तकसीन अहमद रिसेंट में दो विकेट फिर फ्लॉप है, हेड टू हेड में चार विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चौहत्तर विकेट दोस्तों इस खिलाड़ी ने निकाली हुई है। उसके बाद तांजिम साकिब रिसेंट में दो विकेट इसके पास है, हेड टू हेड में चार विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच सत्रह विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। अगर दोस्तों यहां से इंडिया की टीम पहले बैटिंग करती है तो यहाँ पर स्टार्टिंग प्लस डेथ वाले खिलाड़ी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बॉलर दोस्तों स्टार्टिंग प्लस डेथ में जो खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, जैसे कि तांजिम साकिब डेथ में बॉलिंग करवाएगा, प्लस में स्टार्टिंग के ओवर लेके आएगा, तस्कीन अहमद आपको पहला ओवर करवाते हुए नजर आएगा। तो इन खिलाड़ियों को विकेट मिलने के चांसेस हैं और पिछले मैच में भी दोस्तों दो दो विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। उसके बाद मुस्तफिजुर रहमान रिसेंट में दोस्तों दो विकेट दोनों मैचों में इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया है। सात विकेट हेड टू हेड में टी ट्वेंटी फॉर्मेट में एक्सपीरियंस बॉलर है, 131 विकेट के साथ परफॉर्मेंस है। लेके चलना है बॉलिंग सेक्शन में, चाहे दोस्तों इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे या फिर बॉलिंग करे, क्योंकि ये खिलाड़ी दोस्तों दोनों मैचों में परफॉर्मेंस करके आया है। ये आपको फाइनली बांग्लादेश के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सा खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगा, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों तस्कीन अहमद के, तांजिम साकिब के, मुस्तफिजुर रहमान के, मेहंदी हसन मिराज के और डेथ में दोस्तों मुस्तफिजुर रहमान, तांजिम साकिब, तस्कीन अहमद, रिशाद होसेन, ये टोटल चार बॉलर हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएंगे। ऊपर के आपको चार खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगे। तस्कीन अहमद का पहला ओवर, दूसरा ओवर दोस्तों तांजिम साकिब का देखने को मिलेगा। इसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें, टोटल दोस्तों चार बेंच प्लेयर हैं। इनमें से कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनल playing 11 में अपडेट होता है, वो अपडेट आपको पता ही है, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अगर जिस भी भाई ने ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। बात करेंगे प्लेयर बैटल के बारे में। टोटल दोस्तों पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। होशन सांतो को दोस्तों दोनों बार यहां से सुंदर ने आउट किया है, लिटन दास को दोनों बार यहां पर सुंदर ने आउट कर किया है और परवेज होसन की बात करें तो दो बार दोस्तों अर्शदीप सिंह आउट कर चुका है। हरदोई को एक बार वरुण चक्रवर्ती, एक बार अभिषेक शर्मा, महमदुल्लाह को एक बार अर्शदीप सिंह, एक बार दोस्तों मयंक यादव, एक बार हार्दिक पांड्या और एक बार नीतीश रेड्डी। ये टोटल पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना क्योंकि finally grand league plus small league team में काफी ज्यादा हेल्प करेगा। उसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों के बारे में। तो यहां से दोस्तों हाई सिलेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा नीतीश रेड्डी का अभी के लिए, क्योंकि सबसे ज्यादा हाई सिलेक्शन है अभिषेक शर्मा का, उसके बाद हार्दिक पांड्या का, वरुण चक्रवर्ती का और अर्शदीप सिंह का, इधर से होशन सांतो का और दोस्तों यहां से मेहंदी हसन मिराज का, रिशाद होसन का और यहां से मुस्तफिजुर रहमान का। ये टोटल आठ खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में हाई सिलेक्शन है। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दोस्तों सूर्य कुमार यादव भी बन सकता है क्योंकि इस खिलाड़ी का भी लो सिलेक्शन है, दोनों मैचों में फ्लॉप है। मयंक यादव की जगह दोस्तों नीतीश रेड्डी मेरे को लगता है काफी बेटर चॉइस है ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी में। यहां से महमदुल्ला ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है क्योंकि लास्ट टी मैच है, परफॉर्मेंस करके जाएगा। और तांजिम साकिब के बारे में, ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जिनका फैंटेसी में लो सिलेक्शन है, प्लस में आज के मैच के ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है। और आज का जो हमारा गिव क्वेश्चन होने वाला है वो दोस्तों ये रहेगा कि आज के मैच में नीतीश रेड्डी कितनी विकेट निकालने वाला है। रन आपको नहीं बताने हैं, सिंपल सा आपको आंसर देना कि कितनी विकेट लेगा, एक दो तीन चार पाँच या फिर दोस्तों दस की दस वही निकालेगा। फटाफट से कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर देना कि आज के मैच में कितनी विकेट लेने वाला है यहां से नीतीश रेड्डी। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, अगर दोस्तों आप इस क्वेश्चन का सही आंसर देते हो तो आप गिव विनर बनने वाले हो। और टेलीग्राम चैनल आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो अपडेट है गिव से रिलेटेड ये आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना। और दोस्तों अभी तक आपने My11Circle application पे फाइनल ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन नहीं बनाया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों My11Circle application में एक रुपए में ज्वाइन करें, पांच मेगा कॉन्टेस्ट पांच टीमें बना सकते हो। और दोस्तों अगर आप यहां पर हजार रुपए तक डिपॉजिट करते हो या फिर उससे ज्यादा तो आप एक रुपए में दस मेगा कॉन्टेस्ट यानी कि दस टीमें बना सकते हो। और अगर आप जीत जाते हो तो इसका बड़ा जो कैश प्राइज है एक करोड़ का, ये दोस्तों आप अपने घर लेके जाएंगे। तो फटाफट से डाउनलोड कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इसके साथ साथ दोस्तों बीस परसेंट का आपको रियल कैश देखने को मिलता है। और जैसे कि हजार रुपए अगर डिपॉजिट करते हो तो बारह सौ रुपए का आपको रियल कैश देखने को मिल जाएगा और पंद्रह सौ रुपए का दोस्तों welcome bonus है। मैं तो कंटिन्यू इसी एप्लीकेशन पे खेल रहा हूं, आप भी जरूर खेलना स्टार्ट करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इसी के साथ फाइनल फैंटेसी टीम के कॉम्बिनेशन के हिसाब से बात करते हैं। अभिषेक शर्मा दोस्तों मेरा कैप्टन है दोनों टीमों में। वीसी में दोस्तों सूर्य कुमार यादव है और यहां पर मैंने वरुण चक्रवर्ती को दोस्तों वॉइस कैप्टनसी में पिक करके रखा है, लेकिन नीतीश रेड्डी आपका ट्रंप कार्ड खिलाड़ी है, रिंकू सिंह बॉलिंग करवा सकता है इसलिए मैंने पिक किया है। सूर्य कुमार यादव, संजू सैमसन दोस्तों आपको विकेट कीपर ऑप्शन में देखने को मिलेगा। यहां से मेहंदी हसन मिराज, रिशाद हुसैन, सुंदर और यहां से अर्शदीप सिंह, वरुण चक्रवर्ती, अर्शदीप सिंह और यहां से दोस्तों साकिब, यहां से रेयान पराग है, मेहंदी हसन मिराज है, होशन शांतो है, उसके साथ हार्दिक पांड्या देखने को मिल जाएगा, रिशाद होशन, सॉरी होशन शांतो को मैंने पिक नहीं किया है, नीतीश रेड्डी है। ये मेरे दो फाइनल ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन है। सीवीसी की बात करें तो नीतीश रेड्डी काफ़ी अच्छा चॉइस है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगा। उसके बाद सेकंड चॉइस आपकी होनी चाहिए अभिषेक शर्मा के ऊपर और तीसरी चॉइस होनी चाहिए आपकी यहां से सूर्य कुमार यादव के ऊपर। ये दोस्तों आपको बैटिंग ऑर्डर प्लस में ऑलराउंडर ऑप्शन में तीन कैप्टन आपको मैंने बता दिए हैं, प्लस में आप रिवर्स भी कर सकते हो, वीसी में ट्राई करके चल सकते हो। अगर बात करें दोस्तों थोड़े से रिस्की सीवीसी के बारे में तो यहां से थोड़ा सा रिस्की मेरे को नहीं लगता हार्दिक पांड्या आज के मैच में रिस्की कैप्टन है क्योंकि हाई सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है सीवीसी में। और अगर रिस्की वॉइस कैप्टन या फिर कैप्टनसी की बात करें, संजू सैमसन आपकी टीम में रिस्की वॉइस कैप्टन बन सकता है। और उसके साथ साथ अर्शदीप सिंह है जो कि दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर करवाते हुए नजर आएगा। अगर ड्रॉप होता है तो हर्षित राणा आपके लिए बेटर चॉइस है क्योंकि डेब्यू करेगा, कुछ बड़ा परफॉर्मेंस करने वाला है। उसके बाद यहाँ से दोस्तों बात करें अगर कोई अदर खिलाड़ी के बारे में, तो इसके अलावा कोई अदर खिलाड़ी आपको देखने को नहीं मिलेगा। बात करेंगे ट्रंप कार्ड खिलाड़ियों के बारे में, तो लिटन दास दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हो सकता है अगर यहाँ से अर्शदीप सिंह फाइनली playing 11 में ड्रॉप होता है तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से रिंकू सिंह थोड़ा सा ऊपर बैटिंग करेगा। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करती है तो आपकी टीम में रिंकू सिंह ट्रंप कार्ड खिलाड़ी बन सकता है, वरना ड्रॉप करके चलना है। उसके बाद दोस्तों बात करें अगर बांग्लादेश की टीम से, तो होशन शांतो पिक करके चलना है। वो आपको चाहे अर्शदीप सिंह खेले या फिर न खेले, वो खिलाड़ी आपकी टीम में इंपॉर्टेंट है। उसके बाद महमदुल्ला लास्ट T20 मुकाबला है, कुछ बड़ा परफॉर्मेंस करके जाएगा, उसके ऊपर भी आशा लगा के चल सकते हो, वो भी खिलाड़ी आपकी टीम का ट्रंप कार्ड खिलाड़ी बन जाएगा। प्लस में दोस्तों बॉलिंग भी करवा सकता है। उसके बाद Rishad Hossain batting plus bowling दोनों से पॉइंट करके देगा। और इन दोनों खिलाड़ियों का तो वैसे हाई सिलेक्शन है ही, रिसेंट में परफॉर्मेंस है, ड्रॉप करके चल सकते हो यहाँ से सुंदर को। और इसके बाद दोस्तों बात करें अगर कोई अदर खिलाड़ी जो आपकी टीम का ट्रंप कार्ड खिलाड़ी बन सकता है, वो दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से सभी भाई टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। गिवअवे में पार्टिसिपेट जरूर कर लेना क्योंकि दोस्तों आपको इससे भी बढ़िया गिवअवे क्वेश्चन प्लस में इससे भी बड़े-बड़े प्राइज आपको आगे आने वाली वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।